जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय मुजफ्फरपुर की तरफ से आपका लिस्ट जो है वो जारी किया गया और ये लिस्ट उन अभ्यर्थियों का जिन लोगों का औपबंधिक नियुक्ति पत्र पे जो है आपका रोक लगाया गया, यानी कि जो प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर है उसको यहाँ पर जो है आपका रोक दिया गया है। और इस रोक में आप यहाँ पर देखेंगे तो जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट थे जिनका यहाँ पर CTET में नब्बे नंबर से कम था, तो उन लोगों का भी यहाँ पर जो है औपबंधिक नियुक्ति पत्र जो है आपका रोका गया है। सबसे पहले यहाँ पर लिस्ट देख लेते हैं किस समस्या के कारण आप लोगों का औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर रोक लगाया है। फिर उसके बाद जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट है उनके यहाँ पर नंबर को लेकर जो है बात करेंगे। देखिए आगे बात करेंगे, उससे पहले यहाँ पर हम आपको दिखा दें तो यहाँ पर आप देखेंगे जहाँ पर आपका बोला गया है कि जो आपके औपबंधिक नियुक्ति पत्र है उस पर आपका जो है यहाँ पर रोक जो है वो लगाया गया है। रोक लगाने का यहाँ मतलब यहाँ पर ये नहीं कि आपका औपबंधिक नियुक्ति पत्र या फिर शिक्षक भर्ती से आपको कैंसिल या फिर आप लोगों को रिजेक्ट जो है वो कर दिया गया। बस यहाँ पर आपको रोक मतलब आपके औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर रोक लगाया गया है, क्योंकि यदि इसमें देखिए इसमें बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे, हो सकता है कि आपका त्रुटिवश या फिर कुछ उस तरीके का हो जिसके कारण आपका यहाँ पर औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर रोक लग गया हो, लेकिन आप लोग अपना डॉक्यूमेंट्स या फिर जो भी आपका ओरिजिनल दस्तावेज है यदि आप लेकर जो भी आपका संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय होगा वहाँ पर जाकर यदि दिखा सकते हैं तो ये आपका रोक हट सकता है। ये आपका रोक अस्थायी नहीं है बल्कि ये आपका रोक अस्थायी आपका है। अब यहाँ पर ये तो आपका चीज़ हो गया। आप यहाँ पर देखेंगे तो आप लोगों का रोल नंबर दिया गया है, कैंडिडेट के यहाँ पर नाम दिया गया है और जो आपके औपबंधिक नियुक्ति पत्र है उस पर यहाँ पर रोकने का क्या कारण है और यहाँ पर आपके साक्ष्य सहित आपका दिया गया है और यहाँ पर आपका अभियुक्ति दिया गया है कि मतलब क्या रीजन है उसको लेकर। तो आप यहाँ पर देखेंगे नंबर को लेकर तो यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका यहाँ पर चार है, चार में आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ आप यहाँ से नाम जो है वो देख सकते हैं, कुमारी नेहा, संगीता सोनकर, कुमारी अंजू। इसका मतलब यहाँ पर ये तो आपका नाम हो गया और यहाँ पर CTET not qualified को लेकर बोला गया है और यहाँ पर आप यहाँ पर आपके 60 प्रतिशत यानी कि CTET में 90 नंबर को लेकर बोला गया है, क्योंकि आप यहाँ पर देखेंगे अदर स्टेट जो है आपका बोला गया है। और आप यहाँ पर तीन तो आपका इस तरीके से हो गया। बाकी यहाँ पर देखेंगे तो एक आपका मुरारी कुमार, नॉर्मल सी बात है मुरारी कुमार ये मेल ही कैंडिडेट होंगे और इनका भी CTET का वही मैटर है, इनका साठ प्रतिशत से कम है। अब देखिए और ये भी जो है अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं, तो हालांकि इनका पैसे मतलब काउंसलिंग हमको लगता है कि ये मतलब रिजर्व कैटेगरी में होंगे और इनका नब्बे नंबर से कम रहा होगा तो CTET का जो सर्टिफिकेट है उसमें क्वालिफाइड जो है वो लिखा होगा, इसलिए इनका काउंसलिंग जो है आपका हो चुका है। क्योंकि देखिए जो मेल कैंडिडेट है अदर स्टेट से आप लोग का तो नब्बे नंबर ही चाहिए, आप में तो कोई डाउट नहीं है। जो यहाँ पर डाउट या फिर कंफ्यूजन था वो आपका अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट को था। तो यहाँ पर आपने लिस्ट देखा, फिर उसी तरीके से आप यहाँ पर देखेंगे तो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं कुमारी पुनीता, रेखा कुमारी, और यही आपका CTET में नब्बे नंबर से कम है। उसी तरीके से आप यहाँ पर भी देख सकते हैं अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट CTET में नब्बे नंबर से कम, उसी तरीके से यहाँ, उसी तरीके से आपका यहाँ पर। फिर आगे आप यहाँ पर देखेंगे तो इसमें बहुत सारे जो मेल कैंडिडेट हैं अदर स्टेट के उनका भी CTET में नब्बे नंबर से कम है, उसके बाद भी आप लोग काउंसलिंग करा लिए। लेकिन यहाँ पर क्या है कि काउंसलिंग भले ही आप करा लिए हो, लेकिन जो आपका आगे का प्रोसेस है उसमें आप लोगों को जो है वो रोक दिया जा रहा है। क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं पैंतीस नंबर पॉइंट पर देखेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे राकेश कुमार, नॉर्मल सी बात है राकेश कुमार मेल ही कैंडिडेट होंगे, इनका भी CTET में नब्बे नंबर से कम है और ये भी अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं, उनके बाद भी जो है इन लोग का काउंसलिंग हो चुका, लेकिन यहाँ पर क्या है कि औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर आपका रोक जो है वो लगा दिया गया है। उसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन चार आपका लिस्ट है, ये भी अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट है जिनका CTET में जो है वो नब्बे नंबर है।
इसी तरीके से आप यहाँ पर आते चले जाएगा। बहुत सारे आपके रीजन है जिसमें आपके एस टी को लेकर है, आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर है। बहुत सारे कैंडिडेट जो नाइन्थ और टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में अपना फॉर्म सबमिट किए हैं, उसमें सीटेट पेपर टू लगा दिए हैं या फिर माध्यमिक में फॉर्म भरे हैं और अपना उच्च माध्यमिक का एस लगा दिए हैं, उच्च माध्यमिक में फॉर्म भरे माध्यमिक का एस लगा दिए हैं। तो और बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका डॉक्यूमेंट्स धुंधला दिखाई दे रहा है। तो इस कारण से क्या है कि आप लोगों को यहाँ पर औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर रोक लगाया गया है। देखिए, एक मैक्सिमम कैंडिडेट का शिकायत यह है कि बहुत सारे कैंडिडेट क्या किए हैं कि जो आपका सीटेट का सर्टिफिकेट है उसमें इन लोग यहाँ पर क्या किए हैं कि एडिट करके, मतलब एडिट करने के बाद क्या है कि उन लोग सीटेट का सर्टिफिकेट अपलोड कर दिए हैं, जो कि इसका जांच आपका शिक्षा विभाग के माध्यम से, इसका जो आपका रोल नंबर वगैरह है उसके माध्यम से आपका जांच नहीं किया जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर पहली बात तो यहाँ पर पूरा कोशिश किया जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे आप इस लिस्ट में देखेंगे तो ऐसे कैंडिडेट हैं जो जिनका डॉक्यूमेंट्स धुंधला दिखाई दे रहा है, तो उनको यहाँ पर आपका रोक लगाया गया है। बाकी यदि आपको लगता है कि उनका ऑनलाइन इस तरीके से जाँच करना चाहिए, बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं, लेकिन नॉर्मल सी बात है, हो सकता है कि शिक्षा विभाग के पास उस तरीके का जाँच करने का डाटा या फिर उस तरीके से ना हो। तो यहाँ पर क्या है कि अभी आपका डॉक्यूमेंट्स जो होता है वो आपका वेरिफिकेशन के लिए बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी में जाता है। जैसे आपका CTET है तो आपका सीबीएसई के पास जाएगा, तो कहीं ना कहीं उस समय तक आपका लेटर आएगा। हाँ, इतना हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा आपका पाँच महीने छः महीने या फिर हो सकता है कि आपका साल भर भी समय लगे, लेकिन कहीं ना कहीं वो आपका लेटर जो है प्राप्त हो जाएगा। तो इसी तरीके से आपका बहुत सारा रीजन है। और आप यहाँ पर देखेंगे तो सौ टोटल यहाँ पर क्या है कि सौ लोगों का औपबंधिक नियुक्ति पत्र रोका गया है। सिर्फ आपका एक जिला, वो आपका जिला है मुजफ्फरपुर। इसी तरीके से किसी आप कोई आपका जिला है जहाँ पर आपके बीस अभ्यर्थियों का, कहीं पर आपके पचास अभ्यर्थियों का, कहीं आपके साठ अभ्यर्थियों का, मतलब हर एक जो आपका जिला है, जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय है, वहाँ के माध्यम से औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिलने से पहले आपका डॉक्यूमेंट्स का फिर से जो है जाँच किया गया था, ताकि आप लोग को औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर रोक जो है लगाया जाए। बाकी देखिए हर एक जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय है वहाँ पे सभी लोगों के डॉक्यूमेंट्स का पूरा कंप्लीट जो है आपका जाँच नहीं किया गया है और औपबंधिक नियुक्ति पत्र जो है आप लोग को दे दिया गया है। तो देखिए उसके बाद भी यहाँ पर क्या है कि आप लोगों का औपबंधिक नियुक्ति पत्र अस्थायी नियुक्ति पत्र नहीं है, जो कि आप लोग का अस्थायी नियुक्ति पत्र मिलेगा उससे पहले यहाँ पर शिक्षा विभाग के माध्यम से पहले ही आपको आगाह कर दिया गया था तो कि, कि कई चरण में हम यहाँ पर जो है आपके डॉक्यूमेंट्स का जाँच करेंगे, उसके बाद यहाँ पर फाइनल ज्वाइनिंग लेटर जो है वो देंगे। तो हो सकता है कि आपका अगले चरण का जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है उसमें आपका किसी भी तरीके का दिक्कत हो। देखिए आप किसी भी तरीके से फर्जीवाड़ा किए हैं तो इसका मतलब साफ है कि उसमें आपका कभी ना कभी आपको दिक्कत जो है वो देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर हमारा मेन टॉपिक था जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट थे उनको लेकर। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि अब यहाँ पर मैक्सिमम जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं जिनका भी सिलेक्शन नब्बे नंबर से CTET में कम है, आप लोगों का जो है हो चुका है, आप लोगों का काउंसलिंग भी हुआ। बहुत सारी जो फीमेल कैंडिडेट थी जो उनके काउंसलिंग सेंटर थे वहाँ से तो आपको मना कर दिया गया था। बाकी बहुत सारे जो आप जहाँ पर काउंसलिंग आपका हो चुका है, जो कि हमने आपको सिर्फ मुजफ्फरपुर का डाटा दिखाया, जो कि आप इसमें देखेंगे तो बहुत ज़्यादा जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट है उनकी संख्या ज़्यादा है। जिन लोगों को औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर जो है आपका रोक लगाया गया है, जिनका जिसका रीजन था CTET में नब्बे नंबर से जो है वो यहाँ पर आपका कम है।
तो देखिए नॉर्मल सी बात है, इस तरीके का आपका मामला है। तो देखिए यहाँ पर पहली बात तो यहाँ पर क्या है कि शिक्षा विभाग बीपीएससी की गलती है, क्योंकि शिक्षा विभाग और बीपीएससी की तरफ से ये क्लियर आपका नहीं किया गया था कि जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पर CTET में पासिंग मार्क्स कितना होना चाहिए। जैसे देखिए आप अपने मर्जी से बोलेंगे कि जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं वो जनरल में आप काउंट होंगे, तो बिल्कुल यस, हम यहाँ पर मान रहे हैं कि वो जो है अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं वो जनरल में काउंट है। लेकिन आपका आप ये भी ध्यान दीजिएगा कि जो बिहार में जो जनरल कैटेगरी की फीमेल है उनका CTET में पासिंग मार्क्स जो है आपका बयासी होता है, और जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट है वो भी बिहार की जनरल कैंडिडेट, बिहार की जनरल फीमेल महिला हैं, उनके साथ इन लोग का सीट का भी बंटवारा होता है, उसी तरीके से योग्यता भी उसी तरीके से रहता है, क्वालिफिकेशन जो भी आपका अर्हता और जो भी आपका योग्यता है उसी तरीके से सेम बिहार की जो जनरल फीमेल कैंडिडेट है उनके साथ यहाँ पर जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पर रहता है। तो जब यहाँ पर जो बिहार की जो जनरल फीमेल वाला सीट है, यदि अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट को वो वाला सीट मिला और जो बिहार की जनरल फीमेल है उतना कट ऑफ जो है अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट को गया, और जो क्वालिफिकेशन या फिर जो भी योग्यता या फिर जो कुछ भी एक्स वाई जेड था बिहार की जो जनरल फीमेल थी वही अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट का था। तो यहाँ पर जो आपका पात्रता वाला एग्जाम है इसमें आपका कैसे जो है आपका इस तरीके का बदलाव हो सकता है। जब आपका जो मेन सीट है, सीट का बंटवारा या फिर जो आपका कट ऑफ है, बिहार की जो जनरल फीमेल है उनका कट ऑफ जो है और जो आपके अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट थे उनका कट ऑफ दोनों को यहाँ पर बराबर किया गया था। आपने यहाँ पर देखा था कि जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं उनका भी यहाँ पर कट ऑफ संतावन गया है, और जो आपका मतलब अनरिजर्व की हम बात करें जो आपका जनरल वाला सीट है उसको लेकर, और जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट है उनका भी यहाँ पर संतावन पे संतावन या फिर संतावन से ऊपर मतलब इतना ही आपका कट ऑफ गया है। और जो कि जो अदर स्टेट मतलब जो आपका अनरिजर्व जो आपका मेल वाला सीट है उसका कट ऑफ यहाँ पर आपका सड़सठ गया है। तो इसका मतलब साफ है कि जब अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट जनरल में काउंट होंगी तो ये आपका सीट जनरल फीमेल वाला क्यों मिला, उनको तो जो आपका जनरल अनरिजर्व मेल वाला सीट था वो आपका सीट मिलना चाहिए था। यदि सड़सठ नंबर से ऊपर आता तो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट का सिलेक्शन होता, अन्यथा जो है आपका नहीं होता। तो ये भी जो है आपका काफ़ी ज़्यादा संशय आपका बना हुआ है। हालांकि देखिए इससे आगे चलकर आपका हमें नहीं लगता कि किसी भी तरीके का दिक्कत होगा, लेकिन एक चीज़ यहाँ पर है कि इस तरीके का आपका औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर आपका रोक लगाया गया है, जो कि बहुत सारे यहाँ पर एक दो नहीं बल्कि बहुत सारे मैक्सिमम अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं। तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि ये आपका मामला कोर्ट में जाए या फिर ये मामला आपका शिक्षा विभाग के पास जाए, या फिर ये मामला नॉर्मल सी बात है शिक्षा विभाग के पास जाएगा, बीपीएससी के पास तो ये सब आपका मामला जाएगा नहीं, क्योंकि जो कुछ भी है वो आपका शिक्षा विभाग के माध्यम से करना है। तो देखिए इस तरीके से आपका ज़्यादा मामला जाता है और नॉर्मल सी बात है ये संज्ञान शिक्षा विभाग के पास जाता है तो उनके तरफ से यहाँ पर क्या है कि जो आपका रोक लगा है, आपका नब्बे नंबर जो आपका मांगा जा रहा है, तो पूरा यहाँ पर कोशिश मतलब पूरा यहाँ पर चांस है कि वो जो आपका रोक है वो आपका यहाँ पर जो है हट जाएगा। तो यहाँ से देखिए जिनका औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर रोक लगा है तो नॉर्मल सी बात है यहाँ पर आपका काउंसलिंग हो चुका है, औपबंधिक नियुक्ति पत्र पे आपका रोक लगा है, आपका औपबंधिक नियुक्ति पत्र कैंसिल या फिर उसको रद्द जो है आपका नहीं किया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। बाद में शिक्षा विभाग की तरफ से अप्रूवल मिल जाता है कि नहीं जी, जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट हैं, जो हमारी बिहार की जनरल फीमेल हैं, उनके साथ यहाँ पर काउंट किया जाएगा। और वहीं जब आपका सीट मिला, उन्हीं के साथ जब आपका पेपर हुआ, उन्हीं के साथ जो आपका कट ऑफ हुआ, तो जो आपका पासिंग मार्क्स है उसमें आप आपका यहाँ पर कैसे जो है आपका बदलाव हो सकता है, ये भी सबसे बड़ी बात जो है आपकी सोचने वाली है। तो यहाँ पर आप लोग को अप्रूवल मिल जाएगा तो फिर उसके बाद जो आपके औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर आपका रोक जिस तरीके से लगा है, हर एक जिले से आपका रोक जो है वो लगाया जा रहा है, तो वो आपको यहाँ पर जो है वो वितरण जो है आपका कर दिया जाएगा। बाकी नॉर्मल सी बात है जो अन्य लोग होंगे, क्योंकि बहुत सारे जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं, नॉर्मल सी बात है उनके घर से कोई गार्जियन कोई ना कोई एक्स वाई जेड होगा और कोई ना कोई कोर्ट का शरण लेगा, और कोर्ट का शरण लेगा तो वहाँ से और अच्छे तरीके से आपका क्लियर होगा। और वहाँ से क्लियर होने का मतलब यही है कि बयासी नंबर से आपका अधिक है तो आपको जो है वो यहाँ पर आपका शामिल जो है कर लिया जाएगा। बाकी देखिए एक डाउट जिन लोग का काउंसलिंग नहीं हुआ उनको लेकर है कि जिनका काउंसलिंग ही नहीं हुआ उनका यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि जिनका काउंसलिंग होगा उनका यहाँ पर रोक लगा है तो मान लीजिए आपको बाद में आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी जिनका काउंसलिंग ही नहीं हुआ उनको तो सबसे ज़्यादा दिक्कत है। तो देखिए ये आपका शिक्षा विभाग के ऊपर है, यदि उन लोग का काउंसलिंग नहीं कराया गया तो हो सकता है कि फिर बाद में आपको कोई इस तरीके का सूचना देकर पब्लिक आपका नोटिस जारी कर दिया जाएगा। तो नॉर्मल सी बात है आप लोग अलग अलग प्लेटफॉर्म से जुड़े रहते हैं, किसी न किसी माध्यम से आपको बता दिया जाएगा कि यहाँ पर क्या है कि जो आपके प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर हैं वो अरे जो आपका काउंसलिंग वगैरह है इस तरीके का आपका CTET में नंबर था तो आप अपना काउंसलिंग जाकर करा लीजिए, फिर उसके बाद जो भी आपका नियुक्ति पत्र वगैरह है उसमें आप यहाँ पर जो है वो शामिल हो जाइए। अब बाकी नॉर्मल सी बात है आगे आने वाले समय में यहाँ पर पता चलेगा, लेकिन यदि हम यहाँ पर वर्तमान की बात करें तो जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं जिनका CTET में नब्बे नंबर से कम है, आप लोगों को यहाँ पर औपबंधिक नियुक्ति पत्र पर जो है आपका रोक लगाया जा रहा है। यदि आपको मिल गया है तो नॉर्मल सी बात है उसके बाद भी आप लोगों के मतलब जो भी यहाँ पर कार्रवाई वगैरह मतलब कार्रवाई का मतलब यहाँ पर यही है कि आप लोगों का रोक लगाने को लेकर कोई कोई ना कोई उस तरीके का नोटिस जो है आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी यहाँ पर एक चीज़ नॉर्मल सी बात है, ये आपका शिक्षा विभाग और जो आपका बीपीएससी है उनके तरफ से आपका गलती किया गया, क्योंकि इस चीज़ को पहले ही यदि क्लियर कर दिया गया होता तो ये जिस तरीके से इतने जो मान लीजिए जो फर्जी डॉक्यूमेंट्स लगा रहे हैं वो तो हमेशा ज़िंदगी भर लगाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी ये जो रीजन मतलब है जो कि अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट वो जानबूझकर तो इतना मतलब फॉर्म सबमिट नहीं किया है कि नब्बे नंबर चाहिए होता है, उसके बाद भी हम यहाँ पर बयासी नंबर पे फॉर्म सबमिट करते हैं, देखते हैं हमारा सिलेक्शन होता है कि नहीं। ऐसा तो नॉर्मल सी बात है अदर स्टेट के फीमेल करेंगे नहीं, मतलब अदर स्टेट के फीमेल या फिर कोई भी एक तरीके से आप समझेंगे तो कोई इस तरीके से नहीं करेगा। बाकी जो अन्य अभ्यर्थी हैं उनका यहाँ पर उस तरीके का होता है, तो उनका मतलब हमेशा से रहता है कि फर्जी डॉक्यूमेंट्स लगाकर किसी भी तरीके से एंट्री जो है वो करें। तो इस तरीके से आपका सीट जो है बर्बाद हो रहा है। तो यदि शिक्षा विभाग या फिर बीपीएससी के माध्यम से पहले इस चीज़ को क्लियर कर दिया गया होता तो इस पर जो अन्य जो जैसे मान लीजिए बिहार की जो जनरल फीमेल है या फिर जो अन्य अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं जिनका एक दो नंबर से नहीं हो पाया, तो कहीं ना कहीं उन लोगों का यहाँ पर जो है वो सिलेक्शन हो गया होता। तो अब आगे आने वाले समय में आपको इंतजार करना पड़ेगा और शायद हो सकता है कि ये आपका मामला कोर्ट में जाए या फिर कोर्ट में नहीं जाएगा तो कम से कम बहुत कम समय में शिक्षा विभाग के पास ये मामला आपका चला जाएगा कि वहाँ से जो है आप लोगों को क्या करना है। तो देखिए अभी के लिए यही अपडेट है, बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होता है उसे हम शेयर जो है कर देते हैं। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all best, thank you for listening, God bless all, thank you.